तो क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि आप जो पढ़ते हो आप उसको याद नहीं रख पाते हो? आप उसको भूल जाते हो? गाने वगैरह तो आपको याद रहते हैं, लेकिन आप जो पढ़ते हो वो आपको याद नहीं रहता। ऐसा क्यों होता है? किस वजह से होता है? तो तो इसके लिए आपको समझना होगा कि हम चीज़ों को मेमोराइज़ कैसे करते हैं, कैसे हम उसको याद रखते हैं। किसी भी चीज़ को मेमोराइज़ करने के लिए, याद करने के लिए चार मोड्स होते हैं, चार तरीके होते हैं। तो पहला मोड होता है टेक्स्ट के थ्रू, यानी जब हम टेक्स्ट को रीड करते हैं, टेक्स्ट को पढ़ते हैं। दूसरा मोड होता है हियरिंग के थ्रू, यानी जब हम चीज़ों को सुनकर उसे याद करते हैं, मेमोराइज करते हैं। जैसे कि कौन कौन पॉडकास्ट सुनता है, तो कोई पॉडकास्ट को 1.5x की स्पीड पे सुनता है, कोई 2x की स्पीड पे सुनता है, कोई 1x की स्पीड पे सुनता है। तो सब लोग अपने एबिलिटी के अनुसार कंटेंट को परसीव करते हैं। तो जब आप उसको सुन रहे होते हो, at that point of time आपको वो अच्छा लगता है एंड कुछ देर बाद आप उसको भूल जाते हो और आपने जितना भी सुना होता है उसका केवल टेन परसेंट ही आपको याद रहता है। यानी अगर आप उसको रिवाइज नहीं करते हो, आप उसको लिखते नहीं हो, आप उसको नोट नहीं करते हो, तो आपने जितना सुना होता है उसका केवल टेन परसेंट ही आपको याद रहता है। तीसरा मोड होता है ऑडियो विजुअल मोड। तो इसमें ऑडियो और वीडियो दोनों ही होता है। जैसे कि हम यूट्यूब पर वीडियोस वगैरह देखते हैं, तो अगर आपके सामने एक बंदा है, एक टीचर है जो आपको पढ़ा रहा है, तो वो ज़्यादा इम्पैक्टफुल होता है। यानी कि अगर आप ऑफलाइन जाकर उस टीचर से पढ़ते हो तो वो ज़्यादा इम्पैक्टफुल होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर आपका कंसंट्रेशन, आपका फोकस ज़्यादा होता है एंड वहाँ पर आप केवल पढ़ रहे होते हो, केवल सुन रहे होते हो और ज़्यादा चीज़ें आप नहीं करते हो एक साथ। वहीं जब हम ऑनलाइन में स्टडीज़ करते हैं तो बहुत सारे लोग खाते खाते वीडियोस देख लेते हैं, बहुत सारे लोग जो है वो चलते चलते लेक्चर्स को सुन लेते हैं। तो ऑनलाइन मोड में हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हम खुद को फोकस रखें, हमारी डिसिप्लिन होती है वो, और हम डिस्कनेक्ट भी ज़्यादा होते हैं ऑनलाइन मोड में। वहीं ऑफलाइन में हम ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते, तो वहाँ पर हमें ज़्यादा फोकस, हमें ज़्यादा फोर्सफुली फोकस देना ही पड़ता है। और चौथा मोड होता है सेल्फ राइटिंग, यानी कि जब हम चीज़ों को लिख लिख कर, अपने हाथों से लिख कर उसे मेमोराइज़ करते हैं। जब हम लिखते हैं तो वो हमें मेमोराइज़ होता है, याद होता है। तो जब हम इन चारों मोड्स को कॉम्बाइन कर लेते हैं तो हमें बेस्ट रिजल्ट्स मिलते हैं। जैसे कि अगर हम कोई लेक्चर देख रहे होते हैं तो उसके साथ हम उसको सुन रहे होते हैं एंड उसके साथ साथ हमें नोट्स बनाने चाहिए, लिखने चाहिए, यानी कि जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हो गए उन सभी को लिखने चाहिए। एंड उसके बाद जब लेक्चर ख़त्म हो जाता है या फिर जब आप घर जाते हो और अपने हाथों से लिखा हुआ वो जो टेक्स्ट है आप उसे पढ़ते हो तो आपको वो ज़्यादा याद रहता है, ज़्यादा टाइम के लिए याद रहता है।
तो देखो, हमारी तीन तरह की मेमोरी होती है, यानी किसी भी चीज़ को याद करने के लिए। पहला तो होता है इमीडिएट मेमोरी, दूसरा होता है शॉर्ट टर्म मेमोरी और तीसरा होता है लॉन्ग टर्म मेमोरी। तो पहला होता है इमीडिएट मेमोरी। तो इमीडिएट मेमोरी जो है वो चीज़ों को जब हम सुनते हैं तो इमीडिएट मेमोरी क्रिएट होता है। लाइक like, एग्ज़ाम से पहले क्या होता है कि हम चीज़ों को रिवाइज करते हैं नोट्स के थ्रू या फिर वीडियोस के थ्रू, और कभी क्या होता है कि अगर हमने जो चीज़ रिवाइज की होती है वही क्वेश्चन पेपर में आ जाता है तो हम फटाफट उसे लिख पाते हैं, है ना। लेकिन वही क्वेश्चन अगर आपको कोई कुछ टाइम बाद देगा लिखने के लिए तब आप उसे नहीं लिख पाओगे। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे वो जो चीज़ आपने रिवाइज करी होती है वो चीज़ आपके शॉर्ट टर्म के लिए होती है आपके माइंड में, यानी कि वो इमीडिएट मेमोरी में स्टोर होती है जो कि कुछ टाइम के लिए होती है और बाद में आप उस चीज़ को नहीं लिख पाते हो। यानी कहने का मतलब है कि जब हम चीज़ों को पहली बार सुनते हैं या देखते हैं तो इमीडिएट मेमोरी क्रिएट होती है। और अगर लेक्चर को ख़त्म करने के बाद, यानी लेक्चर जब ख़त्म हो जाता है तो हम इमीडिएटली उसे रिवाइज कर लेते हैं तो तब शॉर्ट टर्म मेमोरी क्रिएट होती है और वो चीज़ हमें छः सात दिनों तक याद रहती है। और अगर हम उन छः सात दिनों के बीच में फिर से रिवाइज करते हैं तो वो चीज़ हमें एक हफ्ता या फिर दस दिनों तक याद रह जाती है। और अगर हम रिवीजन करते हैं, यानी एक रिवीजन शेड्यूल बनाते हैं और रिपीटेडली रिवीजन करते रहते हैं और इन चारों मोड्स को फॉलो करते हैं, ये जो चारों मोड्स मैंने आपको बताए, तो जब हम इनको फॉलो करते हैं तब लॉन्ग टर्म मेमोरी क्रिएट होती है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल दूं, आप में से किस किस को ए बी सी डी आता है? सबको आता है ऑब्वियसली। कैसे? आपने इसके बारे में सोचा नहीं है ना, तुरंत आपने ए बी सी डी बोल दिया। आपको कोई पूछेगा तो आप बोल पाओगे। क्यों? क्योंकि ये आपके सबकॉन्शियस माइंड में स्टोर है, आपको आपकी ये लॉन्ग टर्म मेमोरी में स्टोर है। अब मैं आपसे पूछूं कि फेडरलिज्म क्या होता है या फिर उसके फंक्शंस क्या होते हैं, तो आप में से बहुत सारे लोग नहीं बोल पाओगे। क्यों? क्योंकि वो आपके इमीडिएट या फिर शॉर्ट टर्म मेमोरी में स्टोर होगा। तो इतना सब कुछ मैंने आपको अब तक बताया, क्यों बताया? इसलिए बताया ताकि आप जो लेक्चर देखते हो उसको देखने के साथ साथ उसमें आपको जो यूज़फुल लगता है, जो इम्पोर्टेंट लगता है, उन सभी को नोट करते रहो, उन सभी को लिखते रहो। तो ये चीज़ आपके माइंड के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। जब आप अपने हाथों से लिखे हुए नोट्स को पढ़ते हो जो कि आपने लेक्चर्स को देखते टाइम बनाया था, इससे एक दूसरा लेयर क्रिएट हो जाता है। जैसे कि अ, हमारा जो न्यूरॉन होता है वो कुछ इस तरह का दिखने में होता है। तो ये जो न्यूरॉन है ये क्या है? ये एक सेल है, लेकिन ये चीज़ों को रिमेम्बर यानी याद कैसे रखता है? कैसे?
जो न्यूरॉन्स होते हैं वो इलेक्ट्रिक सिग्नल्स प्रोड्यूस करते हैं, राइट? तो ये जो न्यूरॉन्स होते हैं ये आपस में कनेक्शंस बनाकर रखते हैं और जब ये कनेक्शंस बनाते हैं तो इससे हमें चीज़ें याद रहती हैं और जितना स्ट्रॉन्ग इनका कनेक्शन होता है उतनी ही चीज़ें हमें क्लियरली याद रहती हैं और अगर इनका कनेक्शन लूज़ हो जाता है तो हमें चीज़ें थोड़ी थोड़ी याद रहती हैं। तब हम बोलते हैं कि हाँ मुझे ये पता है, हाँ मुझे याद है, मुझे याद नहीं आ रहा है ठीक तरह से। तो ऐसे हमारा रिएक्शन होता है और जब इनका कनेक्शन लॉस्ट हो जाता है तो हम चीज़ों को भूल जाते हैं। तो इन कनेक्शंस को अच्छे से मेंटेन करने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं, जिनमें से एक होता है multiple modes of learning simultaneously, यानी कि हम साइमल्टेनियसली यानी एक के बाद एक अलग अलग तरह के मोड्स इस्तेमाल करें पढ़ने के लिए, चीज़ों को याद करने के लिए, ठीक है। एंड इसके अलावा मैं एक और बात बोलूँगी कि आप लोग स्टूडेंट्स हो, राइट? एंड आपका काम क्या होता है? याद करना, मेमोराइज करना, है ना, चीज़ों को समझना, उसको याद रखना। तो इसके लिए आपको एक वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, हाउ योर ब्रेन लर्न्स, यानी हमारा जो ब्रेन है वो कैसे चीज़ों को याद रखता है। सो होप सो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा एंड आपको समझ में आ गया होगा कि हम चीज़ों को कैसे मेमोराइज करते हैं, कैसे याद रखते हैं, है ना। तो इस वीडियो को देखने के बाद होप सो आप अच्छे से चीज़ों को याद रख पाओगे, मेमोराइज कर पाओगे एंड भूलोगे नहीं।